Hello friends, welcome to Royal Study. दोस्तों, आज की इस वीडियो में एनसीईआरटी का पूरा निचोड़ आपके लिए हम लेकर आए। सामान्य विज्ञान का प्रैक्टिस सेट फर्स्ट हम कवर करने वाले हैं। स्पेशल सार संग्रह ये आपका रहेगा एनसीईआरटी का पूरा, और जितना भी निचोड़ रहेगा पूरा इस वीडियो में कवर करेंगे और टॉप हंड्रेड क्वेश्चन इस वीडियो में कवर करेंगे। पंद्रह से बीस मिनट में आपको पूरा रिवीजन करवाने वाले हैं। काफी इंपॉर्टेंट लेवल के क्वेश्चन है। प्रैक्टिस सेट फर्स्ट हमारा रहेगा, डेली आपको एक प्रैक्टिस सेट हम देंगे ताकि आपकी तैयारी काफी स्पेशल हो पाए। फाइनली स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। देखिए काफी सारे क्वेश्चंस हमने लिए हैं। हमारा पहला क्वेश्चन यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं, कार्बन डेटिंग विधि किसकी आयु निर्धारित करने के लिए अपनाई जाती है? सही जवाब रहेगा जीवाश्मों की। कार्बन डेटिंग विधि जीवाश्मों की आयु निर्धारित करने के लिए अपनाई जाती है। हमारा अगला क्वेश्चन है, अत्यधिक शराब का सेवन करने से शरीर का कौन सा अंग विशेष रूप से प्रभावित होता है? सही जवाब रहेगा यकृत। अत्यधिक शराब के सेवन से यकृत जो अंग है शरीर का, ये प्रभावित होता है। शरीर में रक्त बैंक का काम कौन सा अंग करता है? सही जवाब रहेगा तिल्ली, जिसको बोला जाता है तिल्ली, स्प्लीन इसको बोला जाता है। शरीर में रक्त बैंक का काम ये करता है। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो इसको क्वांटोसोम बोला जाता है। क्वांटोसोम, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई को क्वांटोसोम बोला जाता है। शरीर में रक्त की सफेद कोशिकाओं का मुख्य कार्य क्या होता है? तो शरीर को बीमारियों से बचाना इसको बोला जाता है, और डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स ये कहलाती है। अगला क्वेश्चन है, मछलियों के हृदय में कितने प्रकोष्ठ होते हैं? तो मछलियों के हृदय में दो प्रकोष्ठ होते हैं जिनको चेम्बर हम बोलते हैं। मानव शरीर में रक्त से अवांछनीय पदार्थों को पृथक करने का कार्य कौन सा अंग करता है? तो ये वृक्क यानी किडनी के द्वारा किया जाता है। हमारा अगला क्वेश्चन है, चालीस वर्ष पूरे हो जाने पर चर्चित अप्सरा क्या है? तो चालीस वर्ष पूर्ण हो जाने पर चर्चित जो अप्सरा है ये न्यूक्लियर रिएक्टर है। न्यूक्लियर रिएक्टर हमारा सही जवाब रहेगा। अगला क्वेश्चन है, डायनामो का कार्य क्या होता है? डायनामो का जो कार्य होता है यह यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा का उत्पादन होता है, यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा का उत्पादन। अगला क्वेश्चन है, पीच ब्लेंडी से कौन सा रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया गया था? पीच ब्लेंडी से जो रेडियो एक्टिव तत्व प्राप्त किया गया था इसका नाम रेडियम है। रेडियम यहाँ से हमारा सही जवाब रहेगा। गाइस हमारे कुछ ऑनलाइन कोर्सेज टेस्ट सीरीज है, अगर आपने चेकआउट नहीं किया, इनको डेमो चेकआउट नहीं किया, कर लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। कोई डाउट है, कुछ क्वेरीज है तो यहाँ पर आपको कॉन्टैक्ट नंबर दे रखे हैं, इन पर आप हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। काफी अच्छा स्पेशल ऑफर चल रहा है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जाकर चेकआउट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, गिरगिट की त्वचा में रंग बदलने का कारण क्या है, ये आपको बताना है। तो उसकी त्वचा में मेलेनोफोर नामक असंख्य रंग द्रव्य कोशिकाओं की उपस्थिति के कारण गिरगिट जो है अपनी त्वचा का रंग बदलता है। अगला क्वेश्चन है, प्रकृति से प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक कौन सा है? सही जवाब रहेगा सेलुलोज। ये प्रकृति में सबसे अधिक मात्रा में पाए जाने वाला कार्बनिक यौगिक है। अगला क्वेश्चन है, समुद्र के किनारे उगने वाले वृक्षों में वार्षिक वलय क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि यहाँ की जलवायु में स्पष्ट भिन्नता होती है। अगला क्वेश्चन है, वृद्धावस्था का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? तो इसको जेरोंटोलॉजी बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, डोलोमाइट यानी सी थ्री किसका अयस्क है? तो डोलोमाइट कैल्शियम का अयस्क होता है। खट्टे फलों में कौन सा विटामिन पाया जाता है? सही जवाब रहेगा विटामिन सी, ये खट्टे फलों में पाया जाता है। ध्वनि की तीव्रता मापने वाला यंत्र क्या कहलाता है? तो इसको ऑडियोमीटर बोला जाता है, जिससे ध्वनि की तीव्रता मापी जाती है। दूध का खट्टा होना किसके कारण होता है या किसके द्वारा होता है? तो दूध का खट्टा होना होता है जीवाणुओं के द्वारा। श्वेत प्रकाश के वर्णक्रम यानी स्पेक्ट्रम में प्रिज्म द्वारा सर्वाधिक विचलित होने वाला रंग कौन सा है? तो ये बैंगनी रंग होता है जो कि सर्वाधिक विचलित होता है। रेफ्रिजरेटर में प्रतिशत क्या होता है? तो रेफ्रिजरेटर में प्रशीतक जो होता है ये फ्रियोन होता है। दूध से दही बनाने में कौन सा बैक्टीरिया सहायक होता है? तो दूध से दही बनाने में लैक्टोबैसिलस जिसको जो बैक्टीरिया है ये सहायक होता है। किस अंग के कार्य न करने पर डायलिसिस किया जाता है? तो ये वृक्क किडनी होता है, जो कि कार्य ना करता हो तो डायलिसिस किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मनुष्य के मस्तिष्क का सबसे बड़ा भाग क्या होता है? तो ये प्रमस्तिष्क होता है, सेरेब्रम इसको बोला जाता है। राइफल चलाने पर लगने वाला झटका किसके संरक्षण का उदाहरण है? सही जवाब रहेगा रेखीय संवेग के संरक्षण का उदाहरण है ये राइफल चलाने पर पीछे लगने वाला झटका। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्रयोगशाला में सर्वप्रथम जीन का संश्लेषण करने वाला वैज्ञानिक कौन है? सही जवाब रहेगा हरगोविंद खुराना इनका नाम है। चंद्रमा पर वायुमंडल न होने का कारण क्या है ये आपको बताना है। तो वहां सभी गैसें गैसों का वर्ग माध्य मूल उनके पलायन वेग से अधिक है, इसलिए चंद्रमा पर वायुमंडल न होता है। अगला क्वेश्चन है, किस एक कोशिकीय शैवाल का उपयोग अंतरिक्ष में खाद्य की समुचित पूर्ति के लिए किया जाता है? सही जवाब रहेगा इसका नाम है क्लोरेला, जिसको क्लोरेला के नाम से जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, प्राकृतिक रबर किसका बहुलक है? तो प्राकृतिक जो रबर है ये आइसोप्रीन का बहुलक है। द्रव्य की चौथी अवस्था क्या कहलाती है? द्रव्य की चौथी अवस्था को प्लाज्मा बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्रत्यावर्ती धारा की माप किस यंत्र से की जाती है? प्रत्यावर्ती धारा की जो माप की जाती है ये तप्त तार अमीटर से की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश तरंगों के किस गुण से उनके अनुप्रस्थ होने का प्रमाण मिलता है? तो ये ध्रुवण होता है, ध्रुवण जो गुण होता है प्रकाश तरंगों की, उसके उनके अनुप्रस्थ होने का प्रमाण मिलता है। अगला क्वेश्चन है, एक वृत्ताकार वलय का गुरुत्व केंद्र क्या होता है, कहाँ होता है? एक वृत्ताकार वलय का गुरुत्व केंद्र होता है वलय वृत्त के केंद्र पर। हमारा अगला क्वेश्चन है, मानव रक्त का पीएच मान कितना होता है? मानव रक्त का पीएच मान होता है सात दशमलव चार। खनिज संरचना की दृष्टि से हीरा क्या होता है? खनिज संरचना की दृष्टि से हीरा कार्बन होता है। अगला क्वेश्चन है, ग्रह गति का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? ग्रह गति का सिद्धांत जो दिया था यह केपलर के द्वारा दिया गया था। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर आधारित होता है? हाइड्रोजन बम जो आधारित है ये नाभिकीय संलयन पर आधारित होता है। प्रोटॉन की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड के द्वारा प्रोटॉन की खोज की गई थी। अगला क्वेश्चन है, कौन सा पदार्थ पृथ्वी पर तीनों अवस्था में पाया जाता है? ये पानी होता है जो कि तीनों अवस्था में पृथ्वी पर पाया जाता है। हीरे के संबंध में कैरेट क्या होता है? हीरे के संबंध में कैरेट हीरे के भार का मात्रक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैल्वेनीकरण गैल्वेनीकृत लोहे पर किसका लेप होता है? तो गैल्वेनीकृत लोहे पर जिंक का लेप होता है। भारत में 28 फरवरी को विज्ञान दिवस किस उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो सीवी रमन द्वारा इस दिन रमन प्रभाव की खोज करने के दिन के उपलक्ष्य में किया जाता है, यानी सीवी रमन द्वारा इस दिन रमन प्रभाव की खोज की गई थी। अगला क्वेश्चन है, 7 नवंबर अठारह सौ अट्ठासी भारत के किस महान वैज्ञानिक का जन्मदिन है? सही जवाब रहेगा सीवी रमन का। आयोडीन युक्त नमक का प्रयोग किस बीमारी की रोकथाम के लिए किया जाता है? तो ये गलगंड होता है, जिसके लिए आयोडीन युक्त नमक का प्रयोग किया जाता है। क्लियर है, गुटेर भी इसको बोला जाता है। विद्युत मोटर का क्या कार्य होता है? तो विद्युत मोटर का कार्य होता है विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में रूपांतरण करना। हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो इसको क्वांटोसोम बोला जाता है। पृथ्वी का औसत घनत्व क्या है? पृथ्वी का औसत घनत्व है पांच दशमलव पांच ग्राम घन सेंटीमीटर। अगला क्वेश्चन है, सूर्य सदैव पूर्व में निकलता है, क्यों निकलता है? पूर्व, देखिए सूर्य सदैव पूर्व में निकलता है क्योंकि पृथ्वी पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है, इसलिए। पौधों में वाष्पोत्सर्जन दर के निर्धारण के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो ये पोटोमीटर होता है। रेड लेड का रासायनिक सूत्र क्या है? P B three O four ये होता है। मानव शरीर में विटामिन के का निर्माण किस अंग में होता है? सही जवाब रहेगा कोलन में बैक्टीरिया के द्वारा विटामिन के का निर्माण मानव शरीर में होता है। डार्क एवेंजर क्या है? ये एक प्रकार का प्रमुख कंप्यूटर वायरस होता है। अगला क्वेश्चन है, फाइकोलॉजी के तहत फाइकोलॉजी के तहत विज्ञान की किस शाखा का अध्ययन किया जाता है? तो शैवाल का अध्ययन किया जाता है फाइकोलॉजी के तहत। अगला क्वेश्चन है, किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में ये पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मेनिनजाइटिस तानिका शोध तानिका शोध नामक रोग से रोग में शरीर का कौन सा अंग प्रभावित होता है? तो ये मस्तिष्क होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर में रक्त का थक्का नहीं बनने का प्रमुख कारण क्या है? तो ये हिरेपिन होता है। हिपेरिन ये होता है, हिपेरिन की उपस्थिति जिसके कारण रक्त का थक्का मानव शरीर में नहीं बनता है। अगला क्वेश्चन है, चाय बनाने के लिए विद्युत द्वारा केतली के पानी में केतली में पानी किस विधि द्वारा गर्म होता है? तो चाय बनाने के लिए विद्युत द्वारा केतली में जो पानी होता है ये कन्वेंशन के द्वारा गर्म होता है। वृद्धों के चिकित्सा शास्त्रीय अध्ययन को क्या कहा जाता है? इसको गेरियाट्रिक्स बोला जाता है। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाइपोग्लाइसेमिया नामक रोग रक्त में किसकी कमी से होता है? तो ये ग्लूकोज की कमी से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, S T L V second नामक वायरस कौन सा रोग फैलाता है? तो ये एड्स फैलाता है। एड्स नामक जो बीमारी है ये यही वायरस फैलाता है। मानव शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि कौन सी है? तो ये पिट्यूटरी ग्रंथि है, जिसको पीयूष ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। एंजाइम मूलतः क्या है? तो एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं। पित्त का निर्माण शरीर के किस भाग में होता है? पित्त का निर्माण होता है शरीर के यकृत में। कृष्ण छिद्र सिद्धांत को प्रतिपादित किया था। कृष्ण छिद्र सिद्धांत को एस चंद्रशेखर के द्वारा प्रतिपादित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइनोकोबालामिन क्या है? तो ये विटामिन बी ट्वेल्व होता है, जिसको साइनोकोबाल्ट भी बोला जाता है। टेट्राथुदाइल लेड यानी टेल पेट्रोल में क्यों मिलाया जाता है? टेल जो पेट्रोल में मिलाया जाता है ये एंटी नॉकिंग रेटिंग यानी अपस्फोटन की दर को बढ़ाने के लिए मिलाया जाता है। हीरे की चमक होती है पूर्ण आंतरिक परावर्तन के कारण ये होती है। आपेक्षिक आर्द्रता जिसको रिलेटिव ह्यूमिडिटी बोला जाता है ये नापी जाती है तो ये हाइग्रोमीटर से नापी जाती है। रेटिना पर बनने वाला प्रतिबिंब होता है, रेटिना पर प्रतिबिंब जो बनता है ये वास्तविक उल्टा और वस्तु से छोटा होता है। पोलियो का टीका सर्वप्रथम किसने तैयार किया था? पोलियो का टीका सर्वप्रथम तैयार किया था जॉनसन सॉल्क ने। अगला क्वेश्चन है, गोबर गैस का मुख्य संगठक क्या है? गोबर गैस का मुख्य संगठन होता है मीथेन गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरे पौधों में प्रकाश संश्लेषण की इकाई क्या कहलाती है? तो इसको क्वांटोसोम बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, न्यू, न्यूटन किलोग्राम किस भौतिक राशि का मात्रक है? तो ये त्वरण यानी एक्सेलरेशन का होता है। गाइटर नामक रोग किस शरीर रोग शरीर में किसकी कमी से होता है? गाइटर नामक जो रोग होता है शरीर में आयोडीन की कमी के कारण होता है। वायरोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सही जवाब रहेगा विषाणुओं का अध्ययन किया जाता है, वायरस का अध्ययन किया जाता है वायरोलॉजी में। विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है ये आपको बताना है, एस्कॉर्बिक एसिड या एस्कॉर्बिक अम्ल इसको बोला जाता है। अगला क्वेश्चन है, मानव व्यक्ति की अनुशीलक अनुशीलक रक्तदाब कितना होता है? तो ये 80 मिलीमीटर पारे की होता है। अगला क्वेश्चन है, श्वेत प्रकाश के प्रिज्म द्वारा बने वर्णक्रम में किस रंग का विचलन सबसे अधिक होता है? तो ये बैंगनी रंग होता है जिसका विचलन सबसे अधिक होता है। अगला क्वेश्चन है, कैलोमल क्या होता है? तो ये mercurous chloride H G two C I two होता है। अगला क्वेश्चन है, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? तो इसको मर्क्यूरिक सल्फाइड बोला जाता है। झूठा सोना झूठा सोना फूल गोल्ड क्या कहलाता है? तो इसको प्रकृति में पाए जाने वाला आयरन सल्फाइड, आयरन पायराइड भी इसको बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है, पैंक्रियाटिक जूस में पाए जाने वाला एंजाइम कौन सा है? तो ट्रिप्सिन एंजाइम ये होता है। आंतों में प्रोटीन को अमीनो अम्ल में अपघटित करने में उत्प्रेरक होता है तो ये पेप्सिन एंजाइम होता है। एस्ट्रोडी क्या है? एस्ट्रोडी ब्रह्मास्त्र के विकास का अध्ययन करने वाला जापानी एक्सरे उपग्रह है, एस्ट्रोडी याद रखिएगा। ध्रुव तारा आकाश में एक ही स्थान पर दिखाई देता है जबकि अन्य तारे नहीं दिखाई देते, इसका कारण क्या है? तो ध्रुव तारा ध्रुव तारा का प्रकार पृथ्वी के घूर्णन अक्ष की दिशा में स्थित होना, इस कारण ये एक ही एक ही जगह पर दिखाई देता है। मनुष्य हृदय में सामान्यतः प्रति मिनट कितनी बार स्पंदन होता है? तो बहत्तर बार होता है। स्पिग्नोमैनोमीटर नामक यंत्र से क्या नापते हैं? तो रक्तदाब मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सन 1902 में कार्ल लैंडस्टीनर ने किसकी खोज की थी? तो रक्त समूह ब्लड ग्रुप की खोज इनके द्वारा की गई थी। समुद्र का जल नीला क्यों दिखाई देता है? तो ये इसलिए दिखाई देता है जल के कणों द्वारा प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण। प्रोटीन किस गैस का प्रमुख यौगिक है? तो ये नाइट्रोजन का होता है। इथोलॉजी, इथोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? तो इथोलॉजी में जानवरों के व्यवहार का अध्ययन उनके सामान्य वातावरण में किया जाता है। नोबेल पुरस्कार से सम्मानित होने वाली विश्व की प्रथम महिला विज्ञान के क्षेत्र की थी, वह कौन थी? तो मैडम क्यूरी थी। 1930 में भौतिकी के क्षेत्र में इनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। पानी में डूबी पानी में सुई तो डूब जाती है, जबकि भारी भारी समुद्री जहाज तैरते रहते हैं, इसका कारण क्या है? तो जहाज के डूबे हुए भाग से हटाए गए पानी का भार जहाज के बराबर होता है, इसीलिए वहां पलवन करता है और सुई के द्वारा हटाए गए पानी का भार सुई के भार से कम होता है, जिसके जिससे सुई जो है ये डूब जाती है। अगला क्वेश्चन है, भारत का स्वदेशी निर्मित दूसरी पीढ़ी का पहला उपग्रह कौन सा है? तो ये इनसेट टू ए है। सूर्य के प्रकाश की सहायता से शरीर में किस विटामिन का निर्माण होता है? तो विटामिन डी ये होता है। हेली पुच्चल तारा प्रतिवर्ष कितने वर्ष के अंतराल में दिखाई देता है? तो छिहत्तर वर्ष के बाद में दिखाई पड़ता है। किन तरंगों की सहायता से चमगादड़ रात में सुरक्षित उड़ती है? तो ये पराश्रव्य तरंगे होती है, अल्ट्रासोनिक ये तरंगे होती हैं जिनकी सहायता से ये रात में उड़ पाती हैं। एचआईवी विषाणु में से कौन सा रोग होता है? एचआईवी विषाणु से एड्स रोग होता है, आप सभी को ये I think पता होगा। रक्त का थक्का जमाने में कौन सा विटामिन सहायक होता है? तो विटामिन के होता है रक्त का थक्का जमाने में सहायक। एम्पियर सेकेंड मात्रा के, एम्पियर सेकेंड जो है ये आवेश की मात्रा का मात्रक होता है। अगला क्वेश्चन है, लॉफिंग गैस है। लॉफिंग गैस नाइट्रस ऑक्साइड है, नाइट्रस ऑक्साइड इसको बोला जाता है, लॉफिंग गैस हंसने वाली गैस भी इसको बोला जाता है। तो गाइस यहाँ पर हमने टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस काफी कम टाइम में कवर कर लिए हैं। I think ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। ये हमारे कुछ ऑनलाइन कोर्सेज है जिनके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिया, आप चेकआउट कर लीजिएगा। टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, एप्लीकेशन को भी Download आप कर लीजिएगा। और गाइस I think आपको ये पूरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो कैसा लगा कैसा नहीं लगा आप हमें कमेंट में कमेंट करके जरूर से बताइएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर इस वीडियो को जरूर से करें ताकि हमें सपोर्ट मिले, मोटिवेशन मिले और अच्छे से अच्छे वीडियोस आपके लिए लाने की पूरी कोशिश करें। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही गाइस, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टडी वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।